माता के नवरात्रे चल रहे हैं, एक पवित्र दिन, पवित्र त्योहार जो हम सभी को बहुत पसंद होता है और हम सब इसका वेट करते हैं कि कब आएंगे माता के नवरात्रे। अलग ही आनंद का माहौल, एक अलग ही ना एनर्जी होती है। तो मैंने सोचा आज sabudana बनाते हैं, प्रसाद का, भोग का, वो भी बहुत अच्छी तरीके से। थोड़ा सा टमाटर डाल के इसको करेंगे खट्टा खट्टा और ट्रस्ट मी इतना अच्छा बनता है ना ये, आप इसको बना कर देखना, आपके घर में ना सभी लोग इसको पसंद करने वाले हैं। Welcome back to HealthyDietAaru. I hope आप सभी अच्छे होंगे और नवरात्रों को ना इंजॉय कर रहे होंगे। तो आज मैं बनाने वाली हूँ sabudana. इसके लिए हमें चाहिए, अ, एक आलू, थोड़े सी रोस्टेड मूंगफली यानी पीनट्स और, अ, दो टमाटर, दो टमाटर आप ले लेना और इसके अलावा दो तीन हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो, अ, जितना आप चटपटा खाते हो नहीं खाते हो उस हिसाब से। ये है मेरा sabudana. Sabudana अगेन मैंने इसको तीन से चार घंटे के लिए भिगो दिया था, बहुत अच्छे से साफ़ करने के बाद जब इसका ट्रांसपेरेंट पानी इसमें से निकलने लगा था और इसका स्टार्च पूरा दूर हो गया था, उसके बाद मैंने इसको सोक किया था। और इसके लिए हम अगेन ले लेंगे अपनी लोहे की कढ़ाई। तो, अ, नॉर्मली जो भोग बनता है, प्रसाद बनता है, वो घी में ही बनता है, तो इसलिए आज मैं देसी घी ही यूज़ कर रही हूँ। गाय का घी है ये, तो आप चाहें तो अपने अकॉर्डिंग आप जो भी घी यूज़ करते हो वो ले लें। और इसको हम कर देंगे गरम। ये आराम से जब गरम हो जाएगा तो इसमें मैंने डाली है थोड़ा सा मस्टर्ड सीड्स और थोड़ा सा जीरा, और इसके अलावा मैंने बहुत सारे डाले कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता ना बहुत ही, अ, हेल्दी होते हैं और आप लोगों के लिए मतलब, अ, बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं, मेहंदी में यूज़ करते हैं। और इसके अलावा खाने में तो आप अगर चाहो पोहा में यूज़ करो, सांभर में यूज़ करो, या कढ़ी बना रहे हो कढ़ी में यूज़ करो, उपमा में यूज़ करो, जहाँ जहाँ आप यूज़ कर सकते हो ना कड़ी पत्ते को ज़रूर यूज़ करना चाहिए। कड़ी पत्ते के ना बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। आपके जो नेचुरल करल, कलर होता है ना हेयर का, उसको भी मेंटेन करते हैं, आपकी हड्डियों को मजबूत करते हैं, इसमें कैल्शियम अगर डेफिशिएंसी है ना आपको तो उसको भी ये पूरा करते हैं। इसके अलावा मैंने इसमें डाल दिए थे आलू, जो मैंने बारीक बारीक, तो अगर आप आलू डाल रहे हो ना और अगर आपके बॉइल्ड पोटैटो नहीं है तो ये मेरा कच्चा आलू था, तो इसको मैंने बहुत मतलब थोड़ा, अ, स्मॉल क्यूब्स में काटा था। और उसके बाद मैंने थोड़ा सा सेंधा नमक डाल दिया जिससे कि अच्छे से थोड़ा जल्दी से पक जाए। अगर आप थोड़ा बड़ा, अ, साइज़ काटोगे ना आलू का तो क्या है थोड़ा टाइम लगेगा, है ना। और उसके बाद मैंने जब मेरा थोड़ा सा आलू गल गया, मैंने देख लिया था इसको, तो मैंने डाल दिया इसमें टमाटर। टमाटर आप दो भी डाल सकते हो, एक भी डाल सकते हो, आपके ऊपर है आप कितने लोगों के लिए बना रहे हो। तो ये जो sabudana मैं बना रही हूँ तीन लोगों के लिए सफिशेंट है, है ना। तो इसको अच्छे से हम जो टमाटर है ना वो भी अच्छे से भुन जाए, आ, मतलब गल जाए ना हम करेंगे। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया अपना आहा sabudana. बहुत इजी होती है ये खिचड़ी बनानी और ऐसा नहीं है टमाटर डालने से लिचपिची लिचपिची हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं होगा, बिल्कुल खिली खिली रहेगी। और इसमें जो आ, मतलब मैं इसको जानबूझ के ना बीच बीच में चलाती नहीं थी, क्योंकि क्या जो नीचे नीचे थोड़ा सा लग जाता है ना, मुझे बहुत अच्छी लगती है। मतलब मुझे नहीं पता, बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं होती कि हल्का सा, लेकिन नीचे की जो खुरचन होती है ना मुझे तो बहुत ही अच्छी लगती है। मैं जानबूझ के ना उसको बीच बीच में थोड़ी देर के लिए रहने देती हूँ और चलाती नहीं हूँ। तो इसके अलावा मैंने इसमें अपने पीनट्स डाल दिए थे, तो वो भी आप लास्ट में डाल दें। और थोड़ा सा लास्ट में डालने के बाद एक दो मिनट चलाने के बाद उसको आप हरे धनिए से कर दें गार्निश। इसमें मैंने डाला है आधा चम्मच नींबू का रस, तो ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं, बट मेरे जो टमाटर थे ना वो ज़्यादा खट्टे नहीं थे, तो मेरे को थोड़ा खट्टा खट्टा बनाना था इसको, तो इसलिए मैंने इसमें डाल दिया नींबू का रस। तो ये जो sabudana है ना वो इतना टेस्टी बनता है ना, आप इसको बना के खाना। इसमें टमाटर भी देखो हम नवरात्रों में खाते हैं, और इसके अलावा इसको जब इसका जो खट्टा खट्टा स्वाद होता है ना, और चटपटा, खट्टा और चटपटा, मतलब इतना टेस्टी और इतना यम्मी लगता है ना। आई होप आपको ना ये रेसिपी पसंद भी आई होगी, और जब आप ये बनाओगे ना तो ट्रस्ट मी बहुत ही मज़ा आने वाला है इसको खाने के बाद। और मैं तो इसको सर्व कर रही हूँ, बट सबसे पहले जो मैं खाती हूँ ना वो नीचे की जो उस पर जो कढ़ाई पे जो लग जाती है ना, मुझे बहुत पसंद है। मैं सबसे पहले उसी को निकाल के मैं सबको दे देती हूँ ऊपर ऊपर वाला, और नीचे वाला ना हाय हाय मुझे तो बड़ा अच्छा लगता है। मतलब वो सबकी पर्सनल चॉइस है, लेकिन मेरे को बहुत अच्छा लगता है। तो आई होप आपने ये रेसिपी इंजॉय करी होगी। अगर आपको पसंद आई है तो please like my channel, subscribe my channel, और हाँ शेयर भी कर देना। जय माता दी।